हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। मैं रोमी अपने यूट्यूब चैनल से। दोस्तों, आज का मेरा विषय है मधुमक्खियाँ। तो मधुमक्खी का क्या रोल रहता है हमारे बगीचे में, इस बारे में मैं आपको आज बताऊंगा। आप बने रहे मेरे साथ। तो ये रही जी मधुमक्खियाँ, देखो बड़े आराम से निकल रही है। जितना हो सके आपके बगीचे में मधुमक्खियाँ होनी चाहिए। यह मधुमक्खियाँ ही हैं जो पराग को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करती है। इनके कारण ही हमारे बगीचे में फसल अच्छी आती है। जैसे कि माना जाता है कि सौ में से नब्बे टू पचानवे परसेंट यही सहायक होती है हमारे बगीचे में सेटिंग के लिए। आप समझ सकते हैं कि जैसे कि हमारे अगर सौ कार्टन होते हैं तो उसमें से नब्बे टू नाइन्टी फाइव कार्टन जो है इनकी सहायता से ही हमें प्रोवाइड होते हैं। तो आपका जितना हो सके आप जो है मधुमक्खी प्रोवाइड कीजिए और उसके बाद आपके बगीचे में पोलिनेशन अच्छा तभी होगा जब आपके पास पोलिनाइजर तैतीस परसेंट होगा, तब जो है फसल अच्छी आएगी। तो ये ध्यान रखें कि आपका जितना हो सके पॉलिनेशन अच्छा हो तो ये सहायक होती है हमारे सेटिंग में परागकण को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए। अभी हमारी एलिवेशन में ठंड होने के कारण यह जो है सुबह थोड़ी आराम से निकलती है और शाम को जल्दी पैक हो जाती है। इनको जो है टेम्परेचर मिनिमम तेरह टू पंद्रह डिग्री सेल्सियस के ऊपर का चाहिए, उसके बाद ही ये बाहर निकलती है, अदरवाइज ये अंदर पैक की रहे, अंदर पैक की रहेगी। कुछ लोग पता क्या करते हैं, जैसे ही वो मधुमक्खियों का छत्ता लाते हैं तो उनको जो है वो बाद में भूखी रखते हैं। उसके अंदर जो चीनी का घोल हो या गुड़ डाली हो उसको वो भी वो निकाल देते हैं कि भी जितनी भूखी हो ये ये उतनी दौड़ेगी, उतना काम करेगी। ये सब गलत है। गलत मीन्स कि आप खुद ही सोचो, आप अगर खाना नहीं खाएंगे तो आप काम कैसे करेंगे। इस करके जितना हो सके इनको खिलाओ। खिलाने के बाद ये दौड़ेगी, क्योंकि पेट भरा हुआ है तो तब ये दौड़ेगी। और इसमें जो है इन्होंने बांटे होते हैं काम। काम मीन्स कि किन्हीं किसी का काम बच्चे देना होता है तो किसी का काम देखभाली करना होता है, तो किसी का काम भोजन लाना ही होता है। तो ये भोजन लाने के चक्कर में दौड़ेगी। अगर ये भूखी होगी तो दौड़ेगी कम, अगर ये इनका पेट भरा हुआ होगा तो ये दौड़ेगी ज़्यादा भोजन के लिए। तो जितना हो सके इनको भूखा मत रखो।
जब आप इनके छत्ते कहीं से प्रोवाइड करते हैं तो हो सके उनको एक ही जगह रखें। कंटिन्यू इनको यहाँ वहाँ मत दौड़ाएँ, क्योंकि दौड़ाने से ऐसा होगा कि इनकी जो है लाइफ सर्कल चेंज हो जाता है। जो इनका एक ग्राफ बना होता है, मैप बना होता है इनके शरीर में, वो चेंज हो जाता है, फिर जो भूल जाती है ये। अगर आपने देखना, अगर गलती से आपने कहीं से इसको उठाया होगा तो अगले दिन वहाँ पे आपको दोबारा सा थोड़ी सी मधुमक्खियाँ मिल ही जाएगी। तो इस करके जितना हो सके उनको एक ही जगह रखें, हर कहीं इनको ना ले जाएँ। तो जी ये था कुछ मधुमक्खी के बारे में एक छोटी सी मेरी वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब माय चैनल. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye, thank you.